Folded hands welcome guys please ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फोल्डेड हैंड्स। प्लीज़ लाइक और कमेंट ज़रूर करें, रेटिंग भी दें। अंशा विक्रांत के होठों की छुआन से नींद में भी बेचैन हो रही थी। वही विक्रांत एक्साइटेड होकर अंशा की थाई पर बाइट कर लेता है, जिसकी वजह से अंशा की आँखें हल्की हल्की खुल जाती हैं। इस वक्त अंशा फूल नशे में धूत थी और नींद में भी उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था, आखिर उसके साथ क्या हो रहा है। वही विक्रांत अंशा के थाई पर किस और बाइट करते हुए ऊपर की तरह आ गया। वही नशे में भी अंशा की दिल की धड़कनें रोलर कोस्टर की तरह ऊपर नीचे हो रही थी। वो लंबी लंबी साँसें ले रही थी। वही अंशा के मुँह से मदहोश कर देने वाली आहें निकल जाती हैं। वही विक्रांत का दिल भी आज पहली बार जोरों से धड़क रहा था और अंशा को हासिल करने के उसके अरमान बढ़ते जा रहे थे। तभी विक्रांत का फोन बाजने लगता है। पहले तो विक्रांत फोन को इग्नोर करता। विक्रांत अंशा की थाई पर किस और बाइट कर रहा था, जिससे अंशा मचल उठी और उसके मुँह से सेक्सुअल वॉइस में आहें निकले जा रही थी, जो विक्रांत को बेकाबू होने पर मजबूर कर रही थी। वही विक्रांत का फोन लगातार बजे जा रहा था। विक्रांत को ना चाहते हुए भी अंशा से दूर होना पड़ता है। विक्रांत खिड़की के पास जाकर फोन रिसीव करता है। फोन डेनिस का था। डेनिस सीरियस टोन में विक्रांत से कहता है, यार विक्रांत, वो कमीने चंगेज खान हमारे कब्जे में हैं, उसके साथ क्या करना है? विक्रांत के चेहरे के भाव अचानक ही खतरनाक हो जाते हैं और वो डेनिस से कोल्ड वॉइस में कहता है, तुम उस कमीने को मेरे फार्म हाउस पर लेकर पहुंचो, मैं आता हूँ। विक्रांत फोन डिस्कनेक्ट करके एक गहरी सांस लेकर अंशा की तरफ देखता है। अंशा बेड पर बैठने की कोशिश कर रही थी, पर नशे में धूत होने की वजह से वो बैठ नहीं पा रही थी। विक्रांत अंशा को अपनी गोद में उठाकर अपने साथ लेकर निकल जाता है, क्योंकि वो अंशा को ऐसे नशे की हालत में नहीं छोड़ सकता था और ना ही अंशा की कोई फैमिली थी कि वो उसे उसके घर छोड़ देता। और रही हॉस्टल की बात, तो अगर विक्रांत अंशा को नशे में हॉस्टल छोड़ता तो वार्डन पक्का उसे हॉस्टल से निकल देती, इसलिए विक्रांत अंशा को अपने साथ अपने फार्म हाउस के लिए लेकर निकल जाता है। वही कार में अंशा आँखें टिमटिमाते हुए नशे की हालत में विक्रांत का चेहरा अपने हाथों में थमा कर कहती है, तुम कौन हो? विक्रांत ड्राइवर को कार में पार्टीशन ऑन करने को बोलता है। पार्टीशन ऑन होते ही विक्रांत अंशा को अपनी गोद में बैठकर उसकी की गर्दन में अपना चेहरा छुपाकर कहता है, sweetheart I am your hubby.
अंशा नशे में, मेरी तो अभी शादी ही नहीं हुई, फिर तुम मेरे हब्बी कैसे हुई? विक्रांत अंशा का चेहरा अपने हाथों में लेकर उसकी आँखों में देखते हुए प्यार से कहता है, स्वीट हार्ट, हम बहुत जल्द शादी करने वाले हैं। अंशा विक्रांत के चेहरे को बहुत ध्यान से देखती हैं। इस वक्त दोनों के चेहरे इतने करीब थे कि दोनों के होठों एक दूसरे के होठों से टच हो रहे थे। विक्रांत अंशा के होठों से अपने होंठ रब करते हैं, वही अंशा आँखें टिमटिमाते हुए कहती हैं, तुम तो बहुत ज़्यादा हैंडसम और डैशिंग हो, फिर तुम मुझ जैसी बदसूरत लड़की से शादी क्यों करना चाहते हो? तुम्हें तो अपनी जैसी किसी खूबसूरत लड़की से शादी करनी चाहिए, ताकि तुम्हारे बच्चे भी क्यूट क्यूट पैदा हो। मुझ जैसी बदसूरत बेवाड़ी लड़की से शादी करके क्यों अपनी ज़िंदगी खराब करना चाहते हो? विक्रांत अंशा को बहुत ही हैरानी से देखा रहा था और अपने मन में ये सोच रहा था कि क्या ये लड़की आईना नहीं देखती। विक्रांत ने आज तक जितनी लड़कियों से मिला है, अंशा उन सब में सबसे खूबसूरत और मासूम थी। अंशा तो इतनी ज़्यादा खूबसूरत थी कि जहाँ से गुजर जाती थी, वहाँ मौजूद लड़के उसे अपना दिल दे बैठते थे और लड़कियाँ उसकी खूबसूरती से जल भून कर राख हो जाया करती थी। वही विक्रांत नोटी अंदाज में अंशा के कान पर किस करके बोलता है, स्वीट हार्ट, बच्चे तो हमारे भी बहुत क्यूट होंगे। अंशा नशे में भी विक्रांत की बात सुनकर शर्म जाती हैं और उसके सीने में अपना चेहरा छुपाकर लड़खड़ाते शब्दों में कहती हैं, हब्बी क्या मैं तुम्हें अपने फेवरेट गाने सुन सकती हूँ? विक्रांत अंशा के बालों पर किस करके हाँ बोल देता है। फिर क्या था, अंशा विक्रांत से थोड़ा दूर होकर बैठ जाती हैं और वो शराब और शराबियों के ऊपर जितने भी गाने थे सब विक्रांत को सुना देती हैं और आज विक्रांत बहुत वक्त बाद अंशा के शराबियों वाले गाने सुनकर हंस रहा था। विक्रांत हँसते हुए और भी हैंडसम लग रहा था और अंशा को पता नहीं क्या होता है। वो सीट से उठाकर विक्रांत की गोद में बैठकर जाती हैं और अगले ही पल अपने नर्म होंठ विक्रांत के सख्त होंठों पर रख, जिससे विक्रांत की आँखें फैल जाती हैं। वही अंशा को ठीक से किस करना नहीं आता था, इसलिए वो विक्रांत के होंठों को लॉलीपॉप की तरह चूस रही। वही डेविल स्माइल करते हुए अंशा की कमर को पकड़ता है और अपने करीब कर लेता है और अंशा को खुद से चिपके लेता है। विक्रांत अंशा के होठों बेतहाशा चूमने लगता है। विक्रांत का एक हाथ अंशा की पीठ को सहला रहा था और दूसरा हाथ अंशा के बालों को सहला रहा था। वक्त के साथ विक्रांत और अंशा का किस पैशनेट किस में बदल गया था। इस वक्त दोनों की ही आँखें बंद थी।
वही जब विक्रांत को एहसास होता है, अंशा को सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तो वो उसके होठों को फ्री कर देता है और दोनों ही लंबी लंबी साँसें लेने लगते हैं। ये किस अंशा और विक्रांत का लाइफ का पहला किस था। वही अंशा नशे में बकबक करते करते विक्रांत के सीने पर सिर रख फिर से सो जाती हैं। वही विक्रांत का फार्म हाउस भी आ गया था। वही विक्रांत अंशा को अपने अपनी गोद में लेकर जब फार्म हाउस में पहुँचता है, फार्म हाउस में मौजूद सभी सर्वेंट विक्रांत की गोद में एक लड़की को देखकर हैरान थे। विक्रांत सबको इग्नोर कर अंशा को अपने रूम में लेकर जाता है और अंशा को अपने किंग साइज़ बेड पर लेट देता है और अच्छे से ब्लैंकेट ओढ़कर अंशा के माथे पर किस करके रूम का डोर लॉक कर चला जाता है। वही फार्म हाउस के बेसमेंट में एक आदमी ज़मीन पर घुटनों के बल बैठा था और पागलों की तरह हंस रहा था। उस आदमी के चारों ओर ब्लैक यूनिफॉर्म पहने बहुत सारे बॉडीगार्ड खड़े थे। वो आदमी चारों ओर देखकर कहता है, तुम्हारा किंग और उसका वो चम्मच कहाँ है? कहीं मेरे डर से कहीं छुप कर तो नहीं बैठे। ये कहा कर वो आदमी बहुत गंदी हँसी हंसने लगा। तभी उसके कानों में शेर के दहाड़ने की आवाज़ पड़ती है। सब गेट की तरफ़ देखते हैं। गेट पर विक्रांत खड़ा था और उसके एक साइड डेनिस और दूसरे साइड बब्बर शेर। इस वक्त विक्रांत के चेहरे पर खतरनाक भाव थे, जो किसको भी डरने के लिए काफ़ी थे। विक्रांत एटीट्यूड में चलते हुए अंदर आता है और वहाँ रखी एक किंग साइज़ चेयर पर बैठकर शैतानी हँसी हँसते हुए, चंगेज खान तू अपने भाई की मौत भूल गया क्या? तभी तूने भी वही गलती दौर दी, मुझसे दुश्मनी मोल लेकर। विक्रांत इस वक्त इतना खतरनाक लग रहा था कि चंगेज खान का तो डर से दिल ही कांप उठा। चंगेज खान घबराते हुए, किंग चल हम एक मांडवी कर लेते हैं। डेनिस खतरनाक हँसी हँसते हुए, क्या हुआ चंगेज खान निकल गई सारी हेकड़ी। वही विक्रांत अपने बंगले में खड़े बब्बर शेर को इशारा करता है। वो बब्बर शेर विक्रांत की आँखों में देखकर कर चंगेज खान की तरह बढ़ जाता है। वही कुछ पल बाद चंगेज खान की खौफनाक चीखें बेसमेंट गूंजने लगती हैं। वही आधे घंटे बाद सब कुछ शांत हो चुका था। वही डेनिस उसे बब्बर शेर से कहता है, मैंगो बेबी चाचू के पास आओ। मैंगो डेनिस के इतना प्यार से बुलाने पर किसी छोटे बच्चे की तरह भागते हुए आता है और सीधे डेनिस के ऊपर जंप मारता है। डेनिस नीचे गिर जाता है और मैंगो डेनिस को टिमटिमाती आँखों से देखने लगता है।
डेनिस दर्द से कराहते हुए, अरे यार मैंगो अपने चाचू की चटनी बनाने का इरादा है क्या? डेनिस जमीन से खड़ा होकर विक्रांत से स्माइल करते हुए, यार विक्रांत तुमने मैंगो को उसकी होने वाली मम्मा से मिलिया। विक्रांत नामे सिर हिलाता है, वही डेनिस के मुंह से मम्मा शब्द सुनकर मैंगो बहुत खुश होकर विक्रांत के पास आकर उसकी आंखों में देखता, जैसे वो अपनी मम्मा को देखने के लिए बोल रहा हो। विक्रांत मैंगो के माथे पर किस करके शांत भाव से कहता है, बेबी मम्मा अभी सो रही हैं, तुम मम्मा से सुबह मिलना। मैंगो भी मैंगो था, वो धम करके जमीन पर बैठ जाता है, जैसे वो विक्रांत की बात से नाराज हो गया हो। आखिरी मैंगो और अंशा की पहली मुलाकात क्या रंग लाएगी? एक बब्बर शेर को अंशा कैसे अपना बेबी एक्सेप्ट कर पाएगी? जाने के लिए पढ़ते रहिए।